फिल्म adipurush जब से रिलीज हुई है तब से ही विवादों में है। कुछ उसके छपरी डायलॉग्स को लेकर तो कुछ राम और रावण के लुक्स को लेकर। लोग लगातार adipurush के डायरेक्टर om raut और स्क्रिप्ट राइटर manoj muntashir को ट्रोल कर रहे हैं। यही नहीं, manoj muntashir ने तो अब लोगों के डर से मुंबई पुलिस से गुहार की है कि उन्हें सिक्योरिटी प्रोवाइड की जाए, जो कि उन्हें प्रोवाइड भी हो गई है। अब adipurush के निर्देशक om raut और स्क्रिप्ट राइटर manoj muntashir को इन दिनों लोगों के गुस्से का सामना करना तो पड़ रहा है, लेकिन अब manoj muntashir ने एक ऐसा बयान दिया जिससे लोग फिर भड़क रहे हैं। पहले तो फिल्म के डायलॉग से लोग भड़क रहे थे और काफी ट्रोल कर रहे थे और कह रहे थे कि इस फिल्म को बैन करो या फिर डायलॉग्स चेंज करो, जिसको लेकर script writer manoj muntashir news चैनलों को interview देने लगे और अपनी सफाई पेश करने लगे। लेकिन adipurush के बाद अब अपने एक interview में manoj muntashir एक बड़ी गलती कर गए, जिसके कारण वो फिर से लोगों के गुस्से का शिकार हो रहे हैं। उन्होंने रामायण के Hanuman के लिए कहा है कि वो भगवान थे ही नहीं। manoj muntashir के इस बयान का वीडियो भी सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है, जिसके बाद लोग उन पर गुस्सा निकाल रहे हैं। दरअसल adipurush की आलोचना को देखते हुए manoj muntashir हाल ही में एक हिंदी चैनल से बात की। इस दौरान उन्होंने फिल्म में Hanuman के किरदार को लेकर बात की, लेकिन इस दौरान manoj muntashir ने ऐसा बयान दे दिया कि हर कोई उन पर गुस्सा निकाल रहा है और उन्हें फिर से ट्रोल कर रहा है। manoj muntashir ने कहा, सरल भाषा लिखने के पीछे हमारा लक्ष्य ये था कि बजरंगबली, जिन्हें हम बाल बुद्धि और विद्या का देवता मानते हैं, बजरंगबली जिनके अंदर पर्वत जैसा बल है, बजरंगबली भगवान नहीं भक्त हैं। हमने उनको भगवान बनाया है क्योंकि उनकी भक्ति में वो पावर थी। इसके अलावा manoj muntashir ने और भी ढेर सारी बातें की। prabhas, kriti sanon और सैफ अली खान स्टारर adipurush ने पहले दिन दुनिया भर में 140 करोड़ का ग्रॉस कलेक्शन किया, जबकि 86.75 करोड़ भारत में रहे। वहीं दूसरे दिन फिल्म ने 100 करोड़ की कमाई की, जिसमें 65.25 करोड़ भारत में हुआ कलेक्शन था। वहीं तीसरे दिन फिल्म ने लगभग 70 करोड़ की कमाई भारत में की है। आप लोगों को manoj muntashir का बजरंगबली को लेकर ये बयान सही लग रहा है या नहीं, आप मुझे कमेंट्स में जरूर बताएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।